देखिए उत्कर्ष जी, भारतीय जनता पार्टी ने जो रणनीति तय की है madhya pradesh के विधानसभा चुनाव में, उसमें स्थानीय लीडरशिप की भूमिका एकदम से ख़त्म कर दी गई है। कभी देश के इतिहास में किसी भी राजनीतिक दल ने इतना माइन्यूट लेवल पर एक एक विधानसभा सीट पर दिल्ली से तय करे, ऐसा कभी नहीं हुआ। स्थानीय लीडरशिप पर भरोसा किया जाता था कि इन चीज़ों को आप मैनेज कीजिए, वो पॉलिसी डिसीजन लेते थे, रणनीति पर काम करते थे। अब हालात क्या हैं, हालात से ही सारी चीज़ें पता चलती हैं कि पहले ऐसा होता था कि उम्मीदवारों की लिस्ट में अपना नाम देखने के लिए लोग उतावले रहते थे, खुश हो जाते थे, मिठाई देने और लेने का काम करते थे। आज बताइए ना, कोई प्रहलाद पटेल को मिठाई देने जाए तो वो स्वीकार करेंगे क्या? क्या प्रहलाद पट, विजय कैलाश विजयवर्गीय जी मिठाई बांटेंगे क्या कि मेरा नाम लिस्ट में आ गया है? तो नाम लिस्ट में आना आज एक अभिशाप बन गया है। ऐसी राजनीति भारतीय जनता पार्टी ने madhya pradesh में की है। तो ये मैं इसलिए कह रहा हूं, बोलने का ये मेरा तरीका इसलिए कि जब टिकट मिलना अभिशाप हो गया तो आप इसका अच्छा नतीजा कैसे देख सकते हैं। एक ये, दूसरा कि हम इसको अग्नि परीक्षा में डालना अपने लीडरशिप को, जो मंत्री हैं, सांसद हैं, इस रूप में बोलते हैं। अग्नि परीक्षा का आमतौर पर मतलब निकाला जाता है कि अग्नि परीक्षा में पास हो गए तो सीता मैया जैसे पवित्र हो गए, लेकिन यहाँ मैं थोड़ा अलग बोलता हूँ। अग्नि परीक्षा, अग्नि परीक्षा आप पास हो जाइए ना, जीत जाइए एमएलए का इलेक्शन, इसके बावजूद आपको मिट्टी में ही घुस जाना है, धरती फटेगी और आप अंदर जाएंगे। ये हो रहा है, ये इस अग्नि परीक्षा में डाला गया है अपने लीडरशिप को। तो बीजेपी ने जो ये रणनीति चली है वो मैं इस रूप में देखता हूं कि भारतीय जनता पार्टी ने जैसे अपने राजनीतिक स्पर्धियों को दुश्मन मान लिया, उसी तरीके से संगठन के भीतर भी जो हमारा स्पर्धी हो सकता है उसको कैसे मिटा दिया जाए, उसको कैसे हटा दिया जाए, वो हमारा दुश्मन है। इस रूप में आज विजय राजे सिंधिया सिंधिया जी, वसुंधरा राजे सिंधिया जी, या फिर ज्योतिरादित्य सिंधिया, या फिर और जो दूसरे लोग हैं, इन सबको इसी रूप में किया गया है कि ये लोग मिट जाए।
यशोधरा,
shivrajsinghchouhan, ये लोग मिट जाएं, हट जाएं, ले रास्ते से हट जाएं, मतलब अपनी ही पार्टी में वो शत्रु के रूप में दिख रहे हैं। ये अजीब अजीबो गरीब किस्म की राजनीति भारतीय जनता पार्टी में डेवलप हुई है और इसका पूरा श्रेय या अपश्रेय जो अपयश जो है वो इसके लिए है, केंद्रीय लीडरशिप के लिए है। यहाँ एक बात और, वो जो थोड़ी सी चर्चा में आई है, थोड़ा उसको अपनी भाषा में स्पष्ट करता हूँ कि प्रहलाद पटेल जी को जब टिकट मिलता है तो उनके भाई जालिम पटेल कहते हैं कि अब नाम मैं गलत बोल गया, जालिम सिंह जी, तो वो कहते हैं कि मैं नहीं लड़ूंगा इलेक्शन और प्रहलाद पटेल जी के लिए काम करूंगा।
जालिम सिंह।
ठीक है, तो एक विधायक कहता है भाई मैं विधायकी नहीं लड़ूंगा, भाई के लिए काम करूंगा। और उसके बाद यशोधरा राजे कहती हैं कि जिस बारे में समीर जी ने विस्तार से बताया, इलेक्शन लड़ने के लिए तत्पर थी, कहती है अब मेरा स्वास्थ्य ठीक नहीं रह रहा है, मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगी। ये दोनों ही घोषणाएं अपनी मर्जी के नहीं हैं। और जब से यशोधरा ने घोषणा की है, ये तय हो गया है उसी पैटर्न पर कि जैसे प्रहलाद पटेल लड़ने गए हैं, अब ज्योतिरादित्य सिंधिया भी चुनाव लड़ने जा रहे हैं, ये तय हो गया है इसी निर्णय पर। निर्णय सेंट्रल लीडरशिप किस पैटर्न पर ले रहा है जनता समझ रही है। तो ये निर्णय आत्मघाती होगा बीजेपी के लिए, और निश्चित रूप से जब आत्मघाती होगा तो वहां दूसरी पार्टी तो है नहीं, फायदा कांग्रेस को ही मिलना है। आपका जो जवाब है कांग्रेस से नहीं बल्कि बीजेपी से ही आपको मिल गया।
ठीक है। और।
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, channel सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। Amar Ujala, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।